नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand विधानसभा में 1932 का खतियान और obc aarchhn का बिल पास। Jharkhand में 1932 का खतियान ही स्थानीयता का आधार होगा। हेमंत सोरेन सरकार ने शुक्रवार को इस बिल को विधानसभा से पारित करा लिया। विपक्ष की ओर से इसमें कई संशोधन आए, प्रवर समिति को भेजने का भी प्रस्ताव आया, लेकिन विनोद सिंह के संशोधन को छोड़कर किसी भी प्रस्ताव को मानने से सरकार ने इनकार कर दिया। बता दें, Jharkhand स्थानीय व्यक्तियों की परिभाषा, परिणामी सामाजिक, संस्कृति एवं अन्य लाभ को ऐसे स्थानीय व्यक्तियों तक विस्तारित करने के लिए विधेयक 2022 में सरकार ने सिर्फ विनोद सिंह के संशोधन को स्वीकार किया है। विधानसभा सत्र के दौरान मुख्यमंत्री ने विधेयक में थर्ड एवं फोर्थ ग्रेड की नौकरी को स्थानीयता की नीति को नियोजन नीति से जोड़ा। कहा कि 1932 का खतियान जिन लोगों के पास होगा वे लोग ही थर्ड और फोर्थ ग्रेड की नौकरी के पात्र होंगे। जेल से ही बीजेपी का सुपड़ा साफ कर देंगे CM Hemant. Jharkhand के लिए आज का दिन ऐतिहासिक रहा। विधानसभा से obc aarchhn और स्थानीयता बिल पास हो गया है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने दोनों विधेयकों को सदन में पेश किया था। विधानसभा का एक दिवसीय विशेष काफी हंगामेदार भी रहा। बता दें, बीजेपी विधायक भानु प्रताप शाही इस दौरान सरकार पर खासे आक्रामक रहे। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने भी विपक्ष के हमलों पर पलटवार किया। मुख्यमंत्री ने कहा है कि ये लोग मुझे केंद्रीय एजेंसियों और जेल का डर दिखाते हैं, लेकिन मैं जेल में रहते हुए भी विपक्ष का सुपड़ा साफ कर दूंगा। उन्होंने कहा है कि अब आदिवासी बोका बेवकूफ़ नहीं रह गया, अपने अधिकारों को जानता है। उन्होंने कहा है कि हमारी सरकार सीबीआई और ईडी जैसी केंद्रीय एजेंसियों से नहीं डरती है। 1932 खतियान लागू के बाद झामुमो के दोनों गुट में जश्न। 1932 खतियान आधारित स्थानीय नीति तय करने एवं obc aarchhn बढ़ाकर 27% करने का विधेयक विधानसभा में पारित होने की खुशी में झामुमो के दोनों गुटों ने शुक्रवार को यहां जिला मुख्यालय पर अलग अलग विजय जुलूस निकाला। इस मौके पर झामुमो समर्थकों ने एक दूसरे को मिठाई खिलाकर अपनी अपनी खुशियां का इजहार किया। बता दें, दोनों गुटों का यह जश्न रणधीर वर्मा चौक पर बिल्कुल अलग बगल में मना। जमकर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के समर्थक में नारेबाजी भी हुई। जिला अध्यक्ष रमेश टुडू के नेतृत्व में दर्जनों झामुमो समर्थक ढोल नगाड़ा बजाते हुए रणधीर चौक पहुंचे। Jharkhand में सरकारी नौकरी में 77% आरक्षण। Jharkhand विधानसभा ने आरक्षण को बढ़ाकर 77% करने संबंधी एक विधेयक को शुक्रवार को पास कर दिया है। विधानसभा के विशेष सत्र में Jharkhand पदों और सेवाओं की रिक्तियों में आरक्षण अधिनियम 2001 में संशोधन पारित करते हुए S C, S T, E B C one, OBC और आर्थिक रूप से कमजोर तबके के लिए सरकारी नौकरियों में आरक्षण 60% से बढ़ाकर 77% कर दिया गया है। विधेयक में कहा गया है कि राज्य संविधान की नौवीं अनुसूची में बदलाव करने का केंद्र सरकार से आग्रह करेगा। प्रस्तावित आरक्षण में अनुसूचित जाति के स्थानीय लोगों को 12 फीसदी कोटा मिलेगा। वहीं अनुसूचित जनजातियों को 28 फीसदी आरक्षण का लाभ मिलेगा। अति पिछड़ा वर्ग को 15, ओबीसी को 12 और आर्थिक रूप से कमजोर तबके को 10 फीसदी कोटा है। बर्खास्त किए जाने के डर से सीआरपीएफ जवान ने राइफल लेकर भागा। आदित्यपुर पॉलिटेक्निक कॉलेज परिसर स्थित सीआरपीएफ एक बटालियन के आर्म्स रूम में दो लोडेड इंसास राइफल चोरी हो गया है। अधिकारियों की कार्रवाई से नाराज रोहित सिंह नामक जवान दोनों राइफल लेकर फरार हो गया। वह बुधवार को कुछ अन्य लोगों के साथ कैंप के पीछे के रास्ते से घुसा और कुछ परिचित जवानों के सहयोग से आर्म्स रूम में दाखिल हो दोनों राइफल लेकर फरार हो गया। बता दें, आदित्यपुर थाने में सीआरपीएफ के इंस्पेक्टर बनवारी लाल मीना ने अज्ञात के खिलाफ हथियार चोरी की शिकायत की है। इसके बाद पुलिस ने जांच शुरू कर दी है। Jharkhand के सरकारी स्कूलों का निरीक्षण करेंगे अधिकारी। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव के रवि कुमार का जोर स्कूलों के नियमित रूप से निरीक्षण का है। इसे लेकर उन्होंने गुरुवार को स्कूलों के निरीक्षण को लेकर स्पष्ट दिशा निर्देश जारी किए हैं। इसके तहत अधिकारी स्कूलों के निरीक्षण के क्रम में शिक्षकों की आवाज़ स्पष्ट है या नहीं तथा उनकी आवाज़ सभी बच्चों को सुनाई पड़ती है या नहीं, ये देखेंगे। अधिकारी स्कूलों में घंटी बजती है या नहीं तथा शिक्षक पाठ्य योजना के अनुसार बच्चों को पढ़ाते हैं या नहीं, यह भी देखेंगे। हाल ही में सचिव ने Ranchi के स्कूलों के निरीक्षण में पाया था कि स्कूलों में घंटी नहीं बजती तथा शिक्षक पाठ्य योजना के अनुसार बच्चों को नहीं पढ़ाते। डरना या घुटना टेकना आदिवासियों के डीएनए में नहीं, CM Hemant. Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने भारतीय जनता पार्टी के विधायक भानु प्रताप शाही को भी आड़े हाथ लिया। शुक्रवार को आहूत विधानसभा के एक दिन के विशेष सत्र के दौरान प्रदेश के पूर्व स्वास्थ्य मंत्री भानु प्रताप शाही ने हंगामा किया। तो मुख्यमंत्री ने कहा, इतना हल्ला करते हैं भानु जी, क्या खाकर आते हैं, समझ नहीं आता, बहुत व्यवधान डालते हैं। सत्र के दौरान हल्ला करने के लिए स्पीकर ने भी भानु प्रताप शाही को नसीहत दी। बता दें, स्पीकर ने कहा है कि कितना अच्छा होता अगर आपने अपना संशोधन दिया होता। वहीं मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि भानु प्रताप शाही जब दूसरी पार्टी में थे तब भारतीय जनता पार्टी की सरकार को पानी पी पी कर कोसते थे। आज उनकी गोद में बैठ गए हैं और सदन में व्यवधान उत्पन्न कर रहे हैं। भानु प्रताप ने इस पर कुछ जवाब दिया तो Jharkhand मुक्ति मोर्चा के कार्यकारी अध्यक्ष हेमंत सोरेन ने कहा है कि डरना या घुटने टेकना आदिवासियों के डीएनए में नहीं है, घुटना टेकना आप लोग जानते हैं।
CM Hemant ने कहा, आपके जैसे बेवकूफ़ नहीं, हम धो पोंछकर बाहर फेंक देंगे। Jharkhand में 1932 के खतियान के आधार पर स्थानीय नीति तय करने के लिए शुक्रवार को बुलाए गए विधानसभा के विशेष सत्र के दौरान मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने विपक्षी दलों को आड़े हाथे लिया। हेमंत सोरेन ने कहा है कि आपके जैसे बेवकूफ़ नहीं हैं हम, आदिवासी अब बोका नहीं रहा, यही बोका आपको धो पोंछकर बाहर फेंक देगा। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सदन को संबोधित करते हुए भारतीय जनता पार्टी और उसके सहयोगी दलों पर जमकर वार किया। बता दें, भाजपा को आदिवासी, दलित, अल्पसंख्यक विरोधी करार दिया। उन्होंने कहा है कि भाजपा नेताओं के बड़े बड़े कारोबारी दोस्त देश की हज़ारों करोड़ों की संपत्ति लेकर विदेशों में जाकर बस जाते हैं। प्रधानमंत्री फोन करके लोगों को धमकाने लगे CM Hemant. Jharkhand विधानसभा के एक दिवसीय विशेष सत्र में प्रदेश के मुखिया और Jharkhand मुक्ति मोर्चा के कार्यकारी अध्यक्ष हेमंत सोरेन ने देश के प्रधानमंत्री पर गंभीर आरोप लगाए हैं। मुख्यमंत्री श्री सोरेन ने कहा है कि भारतीय जनता पार्टी के सर्वोच्च नेता प्रधानमंत्री अब लोगों को फोन पर धमकाने लगे हैं। क्या स्थिति हो गई है देश की? मुख्यमंत्री सोरेन ने सदन में राज्य की मुख्य विपक्षी पार्टी भारतीय जनता पार्टी पर शुक्रवार को जबरदस्त हमला बोला। उन्होंने कहा है कि रेपिस्ट को माला पहनाकर जेल से छुड़वा लेते हैं। दूसरे राज्यों में जो रेप करने वाले लोग हैं, भारतीय जनता पार्टी के लोग उसका समर्थन करते हैं। यहाँ dumka की बच्ची के साथ हादसा होता है तो लोग हवाई जहाज़ से यहाँ आ जाते हैं। उन्होंने कहा है कि हत्यारे, लुटेरे और मॉब लिंचिंग करने वालों को ये लोग माला पहनाते हैं। ये क्या सामाजिक समरसता बनाएँगे देश में। हटिया स्टेशन में लगेगी दो सौ चालीस सीढ़ी। हटिया रेलवे स्टेशन पर बुजुर्ग व विकलांग यात्रियों की सुविधा के लिए प्लेटफॉर्म नंबर एक और दो पर एक एक स्वचालित सीढ़ी लगाई जाएगी। स्टेशन पर वर्तमान में प्लेटफॉर्म नंबर एक व दो पर एक एक स्वचालित सीढ़ी लगी है, लेकिन यह सिर्फ ऊपर जाने के लिए है। वहीं यह आए दिन खराब रहती है, इससे यात्री को परेशानी होती है। बता दें, डीआरएम प्रदीप गुप्ता ने कहा है कि दो स्वचालित सीढ़ी लगाने की अनुमति दक्षिण पूर्व रेल मुख्यालय से मिल गई है। जेपीएससी ने इंटरव्यू के चार घंटे में ही जारी किया रिजल्ट। जेपीएससी ने इंटरव्यू लेने के चार घंटे बाद ही रिजल्ट जारी करने का रिकॉर्ड बनाया है। अध्यक्ष डॉक्टर मेरी नीलिमा केरकेट्टा के निर्देश में गुरुवार को नगर विकास विभाग में 16 लेखा पदाधिकारी की नियुक्ति के लिए इंटरव्यू का आयोजन किया गया। इसके लिए चार बोर्ड बनाए गए। इसमें मुख्य परीक्षा में चयनित तैंतालीस अभ्यर्थी शामिल हुए। इंटरव्यू चार बजे तक चला। वहीं शाम आठ बजे रिजल्ट भी जारी कर दिया गया। फाइनल रिजल्ट में अनारक्षित में सबसे अधिक अंक लाकर एसटी कैटेगरी की रोशनी टोपो टॉपर हो गई है।
शिबू सोरेन की याचिका पर 28 को सुनवाई। लोकपाल ने झामुमो प्रमुख शिबू सोरेन द्वारा दिल्ली हाई कोर्ट में दायर एक याचिका का बृहस्पतिवार को विरोध किया, जिसमें भाजपा सांसद निशिकांत दुबे की शिकायत के आधार पर भ्रष्टाचार रोधी प्राधिकार द्वारा उनके खिलाफ शुरू की गई कार्रवाई को चुनौती दी गई है। लोकपाल ने कहा है कि कार्यवाही कानून के अनुसार की जा रही है और शिकायत अभी भी निर्णय के लिए खुली है। लोकपाल ने अदालत में कहा है कि उसे शून्य भ्रष्टाचार की नीति के लिए भारत की प्रतिबद्धता के बाद सार्वजनिक पदाधिकारियों के खिलाफ भ्रष्टाचार के आरोपों पर गौर करने के लिए स्थापित किया गया है। लोकपाल का रुख श्री सोरेन की याचिका पर उनके द्वारा दायर एक जवाब पर आया, जिसमें श्री दुबे की शिकायत के साथ उनके खिलाफ भ्रष्टाचार रोधी प्राधिकार की कार्रवाई पर सवाल उठाया गया। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.